दही जमाना तो बहुत ही इजी काम है। क्या करना है? दूध को गर्म करना है, ठंडा करना है, दही डाल देना है तो दही जम जाता है। लेकिन कभी-कभी किसी का दही अच्छे से नहीं जमता है, परफेक्ट दही नहीं जमता है, पानी रह जाता है, बहुत खट्टा हो जाता है। तो आज इन सब प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन आ जाएगा, क्योंकि आज मैं जमाने वाली हूँ दही। आज मैं आपको मिट्टी के बर्तन में और स्टील के बर्तन में दोनों में दही जमा के दिखाऊंगी, दोनों में परफेक्टली दही जमेगा। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं, मतलब कि दही जमाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें चाहिए दूध। दूध हमें यहाँ पे फुल क्रीम वाला लेना है। अगर आपका दूध थोड़ा बहुत पतला होगा, बढ़िया क्वालिटी का नहीं होगा, तो आपका दही भी अच्छे से नहीं जमेगा, मतलब कि परफेक्ट नहीं जमेगा। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध ले लिया है और एक बर्तन ले लिया है। बर्तन में नीचे थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि दूध नीचे से लगे नहीं। ये जो पैकेट वाले दूध आते हैं वो बर्तन में नीचे तले में थोड़े से लग जाते हैं, तो इसे अवॉइड करने के लिए हमें थोड़ा सा पानी डालना है। ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ही पानी डालेंगे। तो चलिए बर्तन में मैंने दूध निकाल लिया है और अब रख देते हैं उसे गर्म करने के लिए। दूध में एक उबाल आ जाए फिर गैस की फ्लेम को हम बंद नहीं करेंगे, गैस की फ्लेम को हमें लो कर देना है। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसे उबालना है। कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए हम दूध को उबालेंगे ताकि दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। तो ऐसा करने से दूध में जो पानी होगा वो उड़ जाएगा और दूध हमारा थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा, तो दही भी एकदम परफेक्ट जमेगा। तो यहाँ पे हमें दो बात का ध्यान रखना है, दूध हमें फुल क्रीम लेना है। अगर आपको ज़्यादा नहीं उबालना है दूध को तो आप इसके अंदर मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हो। दो चम्मच मिल्क पाउडर लेना है, उसे दूध में घोल के इसके अंदर डाल देना है दूध के अंदर और थोड़ा सा उबाल लेना है। ऐसा करने से भी आपका दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैंने दूध को अच्छे से उबाल लिया है और दूध को ठंडा होने के लिए रख दिया है। दूध ठंडा भी हो गया है, लेकिन एकदम ठंडा नहीं करेंगे, दूध थोड़ा सा गर्म होना चाहिए। एक उंगली डाल के इसे चेक कर लेंगे, उंगली हमारी सह सके इतना गर्म दूध होना चाहिए। तो चलिए दूध के अंदर मैंने डाल दिया है दो चम्मच भर के दही। इसके अंदर हम जो दही यूज़ करेंगे उसमें भी बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। अगर आपका दही पानी वाला है तो आप एक छलनी ले लें और छलनी में दही को डाल दे, थोड़ी देर के लिए रख दे तो सारा पानी निकल जाएगा और उसके बाद उस दही को आप यूज़ करें। दही डालने के बाद दूध के अंदर मैंने ब्लेंडर चला लिया है। दो से तीन मिनट इसे चला लेना है ताकि जो मलाई है वो दूध के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। ऐसा करने से हमारा दही बहुत ही परफेक्ट जमता है। चलिए अब ये जो दूध है उसे डाल देते हैं एक मिट्टी के बर्तन में। मैंने यहाँ पे मिट्टी का बर्तन लिया है, आप चाहो तो स्टील का बर्तन भी ले सकते हो या फिर जिसके अंदर आपने ये प्रोसेस की है वही बर्तन में आप इसे जमा सकते हो। खाली इसके ऊपर ढक्कन लगा देना है। अभी थोड़ी सी गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो इसे बाहर ही रखेंगे। बाहर हमें इसे चार से पाँच घंटे के लिए रख देना है और ये बढ़िया से जम के तैयार हो जाएगा। चार से पाँच घंटों में ये परफेक्टली जम जाएगा।
एक बार हमें इसे खोल के चेक कर लेना है कि अच्छे से जमा है कि नहीं। तो चेक करने के लिए हमें इसे खोल के थोड़ा सा हिला लेना है। अगर दही बिल्कुल भी नहीं हिलेगा तो समझ लेना है दही जम गया है। और अगर नहीं जमा है तो एक आध घंटा उसे और बाहर रख लेंगे। दही बराबर जम जाए फिर उसको रख देंगे फ्रिज में एक से दो घंटे के लिए और एक से दो घंटे बाद ही हमें इसे यूज़ करना है। तो ये देखिए, दही हमारा एकदम परफेक्टली रेडी है। कितना बढ़िया दही जमा है। इसके अंदर मैंने कुछ भी नहीं डाला है, खाली दूध और दही है। और ये देखिए, ये स्टील के बर्तन में मैंने इसे जमाया है, ये भी परफेक्टली जम के रेडी है। तो वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।